नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। So recently I am sure आप लोगों ने सुना होगा कि RRB NTPC एग्जाम्स को लेकर जो रिजल्ट्स सामने आए थे उसके चलते जो कई सारे अभ्यर्थी थे उन्होंने रिसेंटली काफ़ी बड़े लेवल पर यहाँ पर आंदोलन को किया है। और ये वाली जो आंदोलन की खबरें आ रही हैं, इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट खबरें आ रही हैं, because काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो पब्लिक प्रॉपर्टी है उसका भी हमें नुकसान देखने को मिला है। कई सारी आपके सामने जो मैं न्यूज़ कटिंग्स पेश करने वाला हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हिंदुस्तान टाइम्स ने कवर किया, दुनिया भर के पेपरों ने इसको कवर किया, इंडिया ने तो कवर किया ही किया, इनफैक्ट बाहर की भी जो आपकी न्यूज़ एजेंसीज हैं वो भी इसको कवर कर रही हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं RRB NTPC and level 1 exams 2021 suspended amid the protest. उसके बाद आप देख सकते हैं डीएनए ने इसको कवर किया, बिहार में students in Sitamarhi protest against the RRB NTPC exam results. Also आप यहाँ पे देख सकते हैं हिंदुस्तान अखबार की ये खबर है, RRB NTPC group D exam विरोध के बाद रेलवे ने ntpc और ग्रुप डी भर्ती परीक्षा पर लगाई रोक और साथ ही में शिकायतों की जांच के लिए उन्होंने एक समिति को भी यहाँ पर गठित किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेलवे का बड़ा फैसला, ntpc और लेवल 1 परीक्षा पर रोक, रिजल्ट पर पुनर्विचार के लिए कमेटी को गठित किया गया है। And as I was telling you कि इसकी जो कवरेज है ये बाहर, बाहर की न्यूज़ भी इसको कवर कर रही है। बीबीसी न्यूज़ ने कवर किया है, रेलवे भर्ती परीक्षा में अनियमितता का आरोप है। और उसके बाद बिहार के, बिहार में छात्रों का विरोध प्रदर्शन, प्रदर्शनकारियों पर पुलिस की कार्रवाई भी यहाँ पर शुरू हो चुकी है। सो ऑब्वियसली काफ़ी सारी चीज़ें ये अनफॉर्चुनेट है एंड ज़्यादा अनफॉर्चुनेट इसलिए बन जाती हैं because आज का दिन हमारे गणतंत्र दिवस का दिन है और आज के दिन भी हमें इस तरह की खबरें देखने को यहाँ पर मिल रही हैं। बात करेंगे कि ये controversy एग्जैक्टली क्या है, क्यों यहाँ पे प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, ये जो recruitment का प्रोसेस है उसको भी थोड़ा सा ब्रीफली समझने की कोशिश की जाएगी। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy ऐप पे भी आप यहाँ जुड़ सकते हैं using this particular handle Anirudh fifteen A. Also बताना चाहूँगा कि Unacademy रिपब्लिक डे के उपलक्ष्य के टाइम पे आपके लिए बहुत ही शानदार ऑफर लेकर आए, जिसमें कि अगर आप लोग एक साल का कोई भी कोर्स खरीदने जाते हैं उसमें आपको छः महीने का extension completely free of cost दिया जा रहा है। यानी कि अगर आप लोग बारह महीने का कोर्स खरीदते हैं तो आपको एटीन मंथ्स का यहाँ पे टाइम पीरियड वैलिडिटी मिलेगा। अगर आप लोग एटीन मंथ्स का कोर्स खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी फोर मंथ्स का टाइम पीरियड वैलिडिटी अवेलेबल करवाया जाएगा। अगर आप लोग एक वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो आपके लिए ये वाला कोर्स सबसे ज़्यादा सूटेबल है। अगर आप लोग वर्किंग प्रोफेशनल नहीं है और घर बैठ के तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वाला जो ऑफरिंग है ये बहुत सूटेबल है। और इसमें भी ये वाला जो ऑफर है ये कल तक ही वैलिड रहने वाला है, जनवरी 27 तक। इसमें अगर आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करेंगे परचेज करते टाइम पे तो आप मेरे साथ अपनी जो है स्ट्रैटेजी को प्लान कर पाएंगे। मेरी पर्सनल गाइडेंस आपको अवेलेबल करवाई जाएगी, व्हाट्सएप ग्रुप में आपको एडिशन करवाई जाएगा और साथ में ट्वेंटी बुक्स भी आपके घर पर पहुंचाई जाएंगी, जिसमें कि ज्योग्राफी की किताबें हमारे द्वारा ही बनाई गई हैं। Right, so as you can see over here, आज से लगभग डेढ़ दो हफ्ते पहले की बात है जब RRB के ntpc के जो रिजल्ट थे वो सामने आए थे। On Monday thousands of candidates who had appeared for the railway recruitment boards NTPC recruitment exam, उन्होंने बिहार में कई सारी ट्रेनों को ब्लॉक किया है in protest against the results which were released earlier this month. तो ये जो रिजल्ट्स थे आई थिंक जनवरी 14-15 मकर संक्रांति के आसपास रिलीज करे गए थे, लेकिन उसको लेकर अब काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर विवाद हो रहा है। नाउ पूरी केस को समझते हैं। रेलवे ने बेसिकली आज से कई साल पहले इतने ज़्यादा पोस्ट की वैकेंसी को अनाउंस किया था। कितने पोस्ट थे? पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी वेकेंट पोस्ट रेलवे के द्वारा अनाउंस करे गए थे। और ये केवल एक ही पोस्ट के लिए नहीं थे, ये अलग-अलग यहाँ पर डेजिग्नेशंस थी, अलग-अलग कैटेगरीज थी जिनके लिए ये वाली वैकेंसीज को रिलीज किया गया था, विच इंक्लूड्स जूनियर क्लर्क की भी थी, यहाँ पर ट्रेन असिस्टेंट की भी थी, गार्ड की भी थी, टाइम कीपर की भी थी, ठीक है। और इसमें इनफैक्ट स्टेशन मास्टर की पोस्ट भी यहाँ पर इंक्लूड करवाई गई थी। इसमें जो पैंतीस हज़ार के आसपास वैकेंसीज थी, इसमें लगभग ग्यारह हज़ार के आसपास वैकेंसीज ऐसी थी जिसमें आपकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, जो योग्यता है, वो केवल आपको टेन प्लस टू की चाहिए थी, यानी कि अगर आप बारहवीं कक्षा पास हैं तो भी आप यहाँ पे इन ग्यारह हज़ार वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हैं। ना यहीं पर एक्चुअली कहानी शुरू हो जाती है। और जो बाकी की पोस्ट थी उसमें आपको ज़्यादा हायर जो है ग्रेजुएशन चाहिए थी, ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन चाहिए थी, यानी कि मिनिमम आपको स्नातक की डिग्री या दैट इज़ आपको ग्रेजुएशन की डिग्री यहाँ पर होनी जो है आवश्यक थी। नाउ ऑब्वियसली बात ये थी कि क्योंकि इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट के रेट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो जो यहाँ पे ग्रेजुएट इंसान था वो असल में इन वाली पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर रहा था। ये ऑब्वियसली बात थी कि भाई किसको लगता है कि मान लीजिए उसका हायर पे पोस्ट वाली चीज़ पे मान लीजिए नाम नहीं निकला तो कम से कम लोअर पे पोस्ट वाली चीज़ों को मिल जाए, कम से कम उसको एक बार सरकारी नौकरी तो मिल जाए। तो ये वाली दिक्कत यहाँ पर ऑब्वियसली होनी थी और इसी दिक्कत के चलते ये पूरी की पूरी controversy यहाँ से शुरू हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी एग्जामिनेशन में जिसमें पैंतीस हज़ार के आसपास सीट्स थी, इसमें फाइव पे ग्रेड्स के अक्रॉस ये वाली सीट्स को रिलीज किया गया था। फॉर एग्जांपल जूनियर क्लर्क जो है ये लेवल दो की पोस्ट है, इसकी जो स्टार्टिंग पे होती है लगभग बीस हज़ार के आसपास होती है। और जो आपकी स्टेशन मास्टर की पोस्ट है जो कि लेवल छः की पोस्ट है, इसकी जो स्टार्टिंग पे होती है ये लगभग पैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास होती है। नाउ इसमें आप ये भी देखिए कि पैंतीस हज़ार पोस्ट के लिए अप्रॉक्सीमेटली सवा करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने इन फॉर्म्स को भरा था। और इसीलिए क्योंकि इतने ज़्यादा कैंडिडेट्स यहाँ पर इस टेस्ट के लिए अपेयर हो रहे थे, इस टेस्ट को कंडक्ट करवाना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। इसके लिए रेलवेज ने क्या किया, Rrb ने क्या किया, इन्होंने पहले कॉमन टेस्ट कंडक्ट किया। इस कॉमन टेस्ट का नाम रख दिया उन्होंने सी टी बी टी वन, ठीक है, सो that क्योंकि इतने सारे कैंडिडेट्स आ रहे हैं, ये एक स्क्रीनिंग प्रोसेस की तरह काम करेगा कि भाई ऊपर ऊपर से हम लोग जो कैंडिडेट्स बेसिकली बिल्कुल भी जो काबिल नहीं है उनको तो यहाँ से एटलीस्ट इस स्क्रीनिंग के माध्यम से निकाल दिया जाए। तो रेलवेज ने क्या किया कि इस पर्टिकुलर एग्जाम को करवाने का मतलब केवल यही था कि भाई जो स्क्रीनिंग है वो यहाँ पर हो जाए। अब ऑब्वियसली बात ये थी जो मैंने आपको पहले बताया कि इसके टाइम पर जो एक इंसान जो कि ग्रेजुएट है उसने ऑलमोस्ट मल्टीपल पोस्ट के लिए यहाँ पर फॉर्म को फिल कर दिया था। नाउ ये वाला जो वैकेंसीज थी इनको अनाउंस तो 2019 में किया गया था, लेकिन पहले इसको डिले किया गया, ठीक है। पहले इसका डिले होते होते मार्च 2020 में एग्जाम होने वाला था, फिर कोविड लॉकडाउन की वजह से ये और डिले हुआ। मोटी मोटी बात यह है कि एग्जाम का जो रिजल्ट था, जो सी टी बी टी वन यहाँ पे मैंने आपको बताया, जो स्क्रीनिंग का यहाँ पे टेस्ट होने वाला था, इसका जो रिजल्ट आता है वो पहला रिजल्ट फाइनली जनवरी चौदह दो हज़ार बाईस को, यानी कि आज से दो हफ्ते पहले रिलीज किया गया था एग्जाम, क्योंकि ऑब्वियसली सवा करोड़ लोगों ने एग्जाम देना था। तो 68 डेज में इस एग्जाम को कंडक्ट किया गया और 133 शिफ्ट्स में इस एग्जाम को कंडक्ट किया गया था। रोजाना ऐसा मान लीजिए कि एक दिन में दो शिफ्ट्स यहाँ पर हुआ करती थी। अब इसके बाद अगला टेस्ट होने वाला था, यानी कि जो लोग यहाँ पे स्क्रीनिंग प्रोसेस में जो लोग सिलेक्ट किए जाएंगे उनका अगला टेस्ट होगा, जिसको कि रेलवेज सीबीटी टू बोल रही थी, जो कि मिड फरवरी में शेड्यूल किया गया था। और उसके बाद रेलवे ने कहा था कि भाई C B two, C B T two में जाकर के हम लोग जो टेस्ट है वो डिपेंडिंग अपॉन कि भाई जो आपकी पोस्ट है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सवाल पेश किए जाएंगे। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए कि अगर आप लेवल टू के लिए अपेयर कर रहे हैं तो उसके लिए उस वाले विद्यार्थी के लिए क्लास बारह वाले जो, अ, क्वेश्चंस होते हैं वो दिए जाएंगे। अगर आप लेवल फाइव या उसके ऊपर के लिए अपेयर कर रहे हैं तो जो भी आपके ग्रेजुएट एस्पिरेंट्स के सवाल होते हैं वो आपके सामने पेश किए जाएंगे। तो भाई मुद्दा क्या है, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यहाँ पे इसलिए आती है because as I told you कि जो भी छोटे लेवल की पोस्ट भी थी, लेवल टू, लेवल थ्री, लेवल फोर, जो भी ये पोस्ट भी थी, उसमें जो इंसान ग्रेजुएट था उसने भी असल में अपना नाम वहां पर दे रखा था। अब रेलवे ने अपनी पॉलिसी में थोड़ा सा चेंज किया था। शुरू में रेलवेज ने क्या किया था, आज से बहुत साल पहले की बात है कि मान लीजिए रेलवेज ने हजार वैकेंसीज निकाली, तो रेलवेज क्या करता था कि हजार वैकेंसीज के चलते जो शॉर्टलिस्ट की जाती थी, यानी कि फाइनल एग्जाम के पहले जो शॉर्टलिस्ट होती थी वो टेन टाइम्स द वैकेंसी की होती थी, यानी कि वो दस हजार यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग की जाएगी, उसके बाद इनका पेपर होगा और उसमें से हजार लोगों को चुना जाएगा। सेम चीज जैसे यूपीएससी में होता है मेंस में, जैसे जो आपकी मान लीजिए अगर पूरे साल में सीट्स आठ सौ हैं तो लगभग बारह या तेरह गुना की जो ही लोग होते हैं जो कि मेंस में अपीयर कर रहे होते हैं। तो उसी तरीके से रेलवेज की यहाँ पे क्या था कि टेन टाइम्स द वैकेंसी हम लोग यहाँ पर लोग लेंगे। ये बहुत पुराना रूल था। ट्वेंटी सिक्सटीन में जाकर के इन्होंने अपने रूल को चेंज किया। इन्होंने कहा कि फिफ्टीन टाइम्स द वैकेंसी को हम लोग यहाँ पे शॉर्टलिस्ट करेंगे। अगर मान लीजिए हजार सीटें हैं तो हम लोग पंद्रह हजार लोगों को यहाँ पर शॉर्टलिस्ट करेंगे जो कि आकर के इस एग्जाम में बैठ सकेंगे। इस साल रेलवेज ने क्या किया था, इस साल रेलवेज ने twenty times the number of available post की बात कही थी कि भाई अगर पैंतीस हजार सीटें हम लोग यहाँ पे अनाउंस कर रहे हैं तो ऐसा मान लीजिए कि ट्वेंटी टाइम्स जो लोग हैं उनको हम लोग यहाँ पे स्क्रीन करने वाले हैं, यानी कि सवा करोड़ लोगों में से अप्रोक्सीमेटली सात लाख लोग ऐसे हैं जिनको कि स्क्रीनिंग प्रोसेस में से चुना जाना चाहिए था। लेकिन एग्जैक्टली हुआ क्या कि सेवन लाख नहीं, जो रियल लिस्ट सामने आई है उसमें तीन लाख चौरासी हजार लोगों को ही चुना गया है। और इसी के चलते कई सारे अभ्यर्थी हैं जो कि सड़कों पर आ चुके हैं, जो कि पटरियों पर आ चुके हैं और ट्रेन्स को ब्लॉक कर रहे हैं। पब्लिक प्रॉपर्टी का भी यहाँ पे काफी नुकसान हो चुका है। अब इसमें क्या हुआ, दिक्कत क्या हुई है, अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। कोई मान लीजिए बारहवीं कक्षा पास कैंडिडेट है, उसने अपने चॉइस के हिसाब से या अपने टेस्ट स्कोर के हिसाब से हो सकता है कि वो लेवल 2 और लेवल 3 दोनों के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया हो। सिमिलरली कोई ग्रेजुएट ऐसा हो जो हो सकता है कि सारे के सारे वैकेंसीज के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया हो। तो ओवरऑल तो रेलवेज ने जो आपका शॉर्टलिस्ट है, अगर आप एक ही पर्टिकुलर इंसान को देखेंगे तो उस केस में तो आपका 3,84,000 बनता है, लेकिन अगर आप देखेंगे कि एक ही इंसान का नाम कितनी बार आया है तो उस केस में जो टोटल शॉर्टलिस्ट स्टैंड करती है वो असल में 7 लाख के पास ही स्टैंड करती है। तो क्योंकि यहाँ पर बच्चों ने ज्यादा यहाँ पर अलग-अलग पेपर्स के लिए अपने फॉर्म को भरा, तो ओवरऑल जो शॉर्टलिस्ट सामने आई है वो 3.84 की आई है। लेकिन अगर आप एक नाम को बार-बार पढ़ेंगे तो उस केस में आपका 7 लाख का जो रेलवे ने प्रॉमिस किया था वो असल में आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। तो रेलवे ने यह भी कहा है कि if person A has applied for level 2 and also for level 5, then based on the person scores he और she will be counted in both the categories when the shortlist is made with 20 times the number of post. तो ऑब्वियसली वही इंसान को हम दोनों बार काउंट कर रहे हैं, ये चीज रेलवे की यहाँ पे जस्टिफिकेशन दी गई है। इस चीज को लेकर जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा नाखुश हैं। ऑब्वियसली जिन बच्चों की क्वालिफिकेशन कम है वो ज़्यादा नाखुश हैं, because वो बोल रहे हैं कि जिनकी हायर क्वालिफिकेशन होगी उनके लिए लोअर क्वालिफिकेशन का पेपर क्लियर करना ज़्यादा आसान है, जिसके चलते उनकी जो यहाँ पे सीट्स हैं, जो लेवल 2 की लेवल 3 की सीट्स हैं, उनके ऊपर भी आज जो है हायर क्वालिफिकेशन के लोग आके नौकरी कर सकते हैं। अब रेलवेज का यहाँ पे आर्ग्यूमेंट क्या आया है, उन्होंने बेसिकली इतनी बात कही है कि एक इंसान को दो नौकरियां तो नहीं मिलने वाली हैं, हमने हमारा काम सही से किया, 7 लाख जो हमने सीट्स आपको देनी थी वो तो हमने दिखा ही दी। ऑब्वियसली अगर किसी एक इंसान को दो नौकरियां मिलती हैं तो उसको हायर लेवल की ऑब्वियसली नौकरी ऑफर करी जाएगी, उसको लोअर लेवल की नौकरी ऑफर करी ही नहीं जाएगी। बिकॉज इन्होंने कहा है कि फाइनल राउंड में जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो railway will hold the process for the top level post, level 6 की पोस्ट का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सबसे पहले होगा, फिर लेवल 5 का होगा। अगर किसी का चयन लेवल 6 में हो चुका है तो उसका चयन आगे जाकर लेवल 2 या लेवल 3 में नहीं होने वाला है। सिमिलरली अगर किसी का चयन लेवल 5 में हो चुका है तो उसका चयन आगे जाकर 4 या 3 या 2 में नहीं होने वाला है। रेलवेज का कहने का मतलब यह है कि no one person can hold 2 confirmed railway job offers in 2 different levels at a time. Now अगर आप देखेंगे टेक्निकली रेलवेज का भी आर्ग्यूमेंट यहाँ पे गलत नहीं है। इनफैक्ट रेलवेज ने यहाँ पर यह भी कहा है कि भाई हमारा जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करने का प्रोसीजर है वो भी काफ़ी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है। हमने कई बार सोशल मीडिया पे इस चीज़ को समझाया है कि सब चीज़ें रूल्स के अकॉर्डिंग हो रही हैं। हमने नोटिफिकेशन में प्रॉपरली बताया था the conditions governing the recruitment and screening are always published in the detailed notification for the recruitment drive concerned. इतना ही नहीं, रेलवे ने यह भी कहा कि अगर किसी एग्जाम, किसी क्वेश्चन को लेकर आपको दिक्कत होती है तो वहां पर भी आप ऑब्जेक्शन को रेज कर सकते हैं और उन चीज़ों को क्लैरिफाई किया जा सकता है। सब चीज़ें रेलवे के द्वारा यहाँ पे क्लैरिफाई करी गई हैं। बट स्टिल यहाँ पर जो चीज़ बच्चे कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं गलत नहीं है, because at the same time कई सारे बच्चे जो शायद आज स्क्रीनिंग प्रोसेस में ही आउट हो चुके हैं वो शायद स्क्रीनिंग प्रोसेस में बाहर ना निकलते, बिकॉज अगर वो लोग जो हायर क्वालिफिकेशन के लोग हैं वो लोग यहाँ पे मल्टीपल सीट्स में अपना नाम ना भरते तो शायद लोअर पोस्ट के लिए जो लोअर क्वालिफिकेशन के लोग थे शायद उनका नाम स्क्रीनिंग में आ जाता। क्योंकि ये पूरा का पूरा विवाद इतना बड़ा बन चुका है, इसीलिए रेलवे ने इसको अब क्या किया है, रेलवे ने प्रदर्शनकारी परिस-, परीक्षार्थियों के लिए शिकायतों की जांच के लिए एक समिति को बनाया है। ये समिति विरोधी छात्रों की आपत्तियां सुनेगी और इन पर विचार करने के बाद अपनी रिपोर्ट रेल मंत्रालय को जाकर सौंपेगी। फिलहाल के लिए ntpc CBT 2 की जो परीक्षा है 15 फरवरी को होने वाली थी और ग्रुप डी की जो CBT 1 की परीक्षा 23 फरवरी को तय करी गई थी, ये फिलहाल के लिए उन्होंने यहाँ पे स्थगित कर दिया है। तो ये पूरा का पूरा मामला है जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत हमें देखने को मिल रही है। ऑब्वियसली काफ़ी अनफॉर्चुनेट है बिकॉज आज इंडिया के लिए काफ़ी एक, अ, गौरवशाली दिवस माना जाता है, 26 जनवरी का दिन है, लेकिन उस दिन इस तरह की खबरें आ रही हैं और ये इस दिन से नहीं बल्कि 3 दिन से ये प्रॉब्लम्स चल रही हैं। हम उम्मीद यही करते हैं कि इन छात्रों की जो प्रॉब्लम्स हैं, इन अभ्यर्थियों की जो दिक्कतें हैं, ये RRB जो बोर्ड है उनको ध्यान से सुने और कमेटी भी इन चीज़ों को ध्यान से देखे और आगे जाके इंश्योर करे कि, अ, जो आपका प्रोसेस है वो सबके लिए फेयर और जस्ट होना चाहिए। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। कमेंट सेक्शन वैसे तो आपके लिए ओपन है, लेकिन प्लीज़ किसी भी प्रकार का हेट कमेंट यहाँ पे ना देके जाएं। अ, हम आपसे उम्मीद करते हैं कि प्रोडक्टिव डिस्कशंस ही कमेंट्स में की जाएं और कुछ ऐसे कमेंट्स दीजिए सो दैट बाकी लोग भी आपसे ही प्रेरणा सीख सकें। अ, इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। जाने से पहले आपको बता दूं कि हमारे जो NCERT ज्योग्राफी क्लास 7 की सीरीज चल रही है, इसमें आके आप लोग हिस्सा ले सकते हैं। NCERTs बिल्कुल बेसिक से आपको पढ़ाई जा रही हैं। इसका जो सेट नंबर 5 है ये आज यहाँ पे होने वाला है 26 जनवरी को। ये शाम को 6 बजे होगा। टाइम मैंने चेंज कर दिया है, पहले 4 बजे का था। इसमें आके आप लोग हिस्सा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन Unacademy की लेते हैं यूजिंग माई कोड ANIUPSC, तो आपको केवल 10% का डिस्काउंट ही नहीं बल्कि साथ में आपको पर्सनल गाइडेंस अवेलेबल करवाई जाएगी और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की भी आपको सुविधा अवेलेबल करवाई जाएगी। ये वाले बैचेस आपके लिए अवेलेबल कराए जाएंगे 22 और 23 के विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से, एंड ऑल्सो ये वाले बैचेस मेरे द्वारा भी आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.